हमने जितना सोचा था।
Hello Everyone, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब काफ़ी अच्छे होंगे। तो गाइज़ आज का जो व्लॉग है ना वो मतलब काफ़ी पुराना है, होली से भी पहला है, होली से एक दिन पहला। तो व्लॉग जो है ना थोड़ा एडिट करने में मुझे टाइम लग गया, एडिट करने का मन ही नहीं कर रहा था और बस इसी वजह से जो है ना थोड़ा सा व्लॉग भी लेट हो गया है। और कमेंट भी आ रहा था कि दीदी आप व्लॉग्स क्यों नहीं डाल रहे हो। तो बस थोड़ा सा ना मतलब मैं समझ आप कह सकते हैं छुट्टी पर थी, तो इसलिए थोड़ी सी जो है ना एडिटिंग करने में भी टाइम लग गया। तो ये जो है ना अभी शाम का टाइम था, अप्रोक्स फोर ओ क्लॉक का टाइम होगा। तो मेरा ना अभी एक पार्सल आया था जो कि मैंने मंगाया था Nykaa से, तो बस उसे ही ओपन करके देख रही थी। मैंने कुछ चीज़ें मंगाई थी जो कि ख़त्म हो गई थी, अभी आपको दिखाती भी हूँ। तो मैंने ये ज़्यादा नहीं, तो दो तीन चीज़ें थी। और ये स्विस ब्यूटी की जो लिपस्टिक है ना ब्लैक रैपर में आपको दिखाई दे रही है, ये मुझको फ्री मिली थी। और साथ ही मैंने ये स्विस ब्यूटी का जो लिप ग्लॉस होता है मुझे बहुत पसंद है, बट अनफॉर्चुनेटली इस बार जो है ना ये टूटा हुआ आया है, तो मुझे बहुत दुख हो रहा था। वो सारा सामान रखा और उसके बाद फिर मैं आ गई थी किचन में, क्योंकि मुझे लग रही थी इस टाइम पर भूख। और अभी जो है ना वेदर थोड़ा सा गर्म होने लगा है, तो अब हम जो है ना बनाना शेक वगैरह पीने लगे हैं। चाय पीने का मन नहीं करता है, तो आज बस मैं यहाँ पर बनाना शेक बना रही थी, तो उसी की तैयारी करने आई थी किचन में। और आ, क्या है ना कि जैसे जैसे गर्मी बढ़ती जाएगी तो चाय पीने का मन बिल्कुल कम हो जाएगा और फिर जैसे बनाना शेक, मैंगो शेक यही सब पिए जाएंगे। तो अभी मेरे पास मेरी कज़न भी आई हुई थी, उसका एग्ज़ाम था यहाँ पर, तो वो एग्ज़ाम देने आई थी। तो बस तीनों के लिए मैंने यहाँ पर बनाना शेक बनाया है। और हिमांशु तो पीते नहीं हैं क्योंकि वो वैसे भी अपनी डाइट पर रहते हैं, तो वो तो कुछ हल्का फुल्का मतलब हेल्दी ही खाते हैं इस टाइम। तो बस बनाना शेक मैंने अपने डुग्गू के और अपनी बहन के लिए बनाया था। और डुग्गू देखिए यहाँ पर ना मेज़र कर रहा है, वो बोल रहा था कि जो सबसे ज़्यादा होगा ना मैं वो वाला पीऊँगा, बच्चों में ये रहता ही है, तो उसको मैंने दिया। और फिर अभी जो है ना हम यहाँ पर देख रहे थे मूवी दृश्यम टू, और मतलब मैं मेरी तो देखी हुई है बट मेरी सिस्टर ने नहीं देखी थी, तो उसको बहुत ज़्यादा पसंद आती। पहले उसने दृश्यम देखी फर्स्ट वाली और फिर दृश्यम टू देखी थी। दोनों ही मूवी आप जितनी बार भी देखो ना उतनी बार ही अच्छी लगती है। और फिर जब बनाना शेक ख़त्म हुआ तो मैं आ गई थी किचन में, क्योंकि मुझे थोड़ा काम था। मूवी मेरी देखी हुई थी तो इसलिए मैंने देखी नहीं, बीच बीच में मतलब देख रही थी।
और आ, मुझे काम ये था कि जो मैंने ये जार आपके साथ शेयर किए थे ना, अमेज़न से मंगाए थे मैंने, और इतने दिन हो गए इनको जो है ना मैं फिल ही नहीं कर पाई थी, क्योंकि मैंने सोचा था जिसमें मेरे पहले ड्राई फ्रूट रहते थे ना, मैंने आपको दिखाए भी थे, वो राउंड शेप में थे। तो मैंने सोचा कि जब वो थोड़े ख़त्म हो जाएंगे ना तभी मैं इनमें रिफ़िल करूँगी। तो बस आज थोड़ा सा टाइम भी था मेरे पास, तो इन जार को मैं लेकर आ गई हूँ। इनमें वन बाई वन करके आ, मैं सारे नट्स भर दूँगी। इन जार को लेने का ना आ, मुझे मतलब लग रहा है कि अच्छा ही किया मैंने इस ये सिलेंडर शेप के लिए हैं, क्योंकि जो मेरे पहले वाले जार थे ना नट्स वाले, वो आ, चार थे सिर्फ, और वो इतना ज़्यादा स्पेस लेते थे ना। बट ये देखिए छः हैं और छः के छः ना मतलब मेरी जो रैक है उसमें इजीली आ जाएंगे, तो मुझे इस वजह से भी ये काफ़ी पसंद आए। तो सारे नट्स भर दिए जो भी थे मेरे पास अभी फ़िलहाल, और पांच तरह के नट्स थे तो पांच जार ही यूज़ हुए, एक जार मेरा जो है खाली रह गया था। तो इस तरह से, और मुझे ना ये बहुत ही मतलब सुंदर लग रहे थे देखने में, एक तो स्लीक से हैं और स्पेस भी कम लेते हैं। तो एंड में मैं यहाँ पर छुआरे भर रही हूँ, जो कि डुग्गू का फेवरेट नट है, छुआरा और काजू वो बहुत खाता है, और किशमिश, ये तीन चीज़ें उसको काफ़ी पसंद है। अभी जब मैंने जार वहाँ से हटाए ही हैं तो फिर मैंने सोचा जब न्यू जार रखने हैं तो थोड़ी सी जो है ना इसकी, इस एरिया की थोड़ी सी क्लीनिंग कर देती हूँ, ऊपर वाली ट्रे की जिसमें मेरे नट्स रखे रहते थे। बाहर रखे रहते हैं ना तो खाए भी जाते हैं, याद रहते हैं रात में भी कि हाँ भिगो कर रखने हैं, इसलिए मैं ये चीज़ें बाहर ही रखती हूँ। तो बस इसको मैंने एक गीले कपड़े से अच्छे से साफ़ कर लिया था, और फिर जो मेरे ये जार थे ना वो सारे मैंने रख दिए। तो देखिए पाँच के पाँच जार जो है ना एक रो में आ गए थे और काफ़ी प्यारे लग रहे थे। तो बस ये तो सारा यहाँ पर मैंने अरेंजमेंट किया। अब जो मेरे जार खाली हुए थे ना, तीन से चार थे, एक का कैप तो ज़्यादा ही ख़राब हो गया था, तो मैं उनको भी अभी वॉश कर लूँगी हाथ के हाथ। साथ ही जो बनाना शेक के ग्लास थे ना वो भी मैं यहीं पर वॉश कर लूँगी। अब जैसे जैसे जो है ना आ, मतलब ठंड तो चली ही गई, मतलब जैसे जैसे गर्मी आ रही है ना किचन में भी काफ़ी धूप आने लगी है, और जैसे जैसे मतलब गर्मियाँ आएंगी मई जून तक तो इतनी मतलब हालत ख़राब हो जाती है मेरी किचन में कि जल्दी से जो है ना किचन में आने का मन नहीं करता है दो बजे के बाद, क्योंकि पाँच छः बजे तक की धूप रहती है फिर किचन में। तो अभी भी देखिए काफ़ी धूप आ रही थी। बस मैंने ये जार वगैरह जो है ना धुले थे वो वॉश किए, और फिर मैंने कोई भी शूट नहीं किया। अब जो है ना मैं नेक्स्ट डे आपसे मिलूँगी।
तो ये है नेक्स्ट डे और सबसे पहले उठकर मैंने पानी पिया और फिर जो मॉर्निंग वाली झाड़ू होती है वो लगाई है घर में। शाम में मैंने कुछ भी शूट नहीं किया था क्योंकि फिर ऐसा कुछ था नहीं, इसलिए मैंने शूट नहीं किया। और अभी बस सुबह वाली झाड़ू लगाऊंगी और फिर आ, कल सुबह जो है ना अर्ली मॉर्निंग हमें घर के लिए भी निकलना, मतलब होली के लिए घर जाना है। तो मेरी पैकिंग वगैरह कुछ भी नहीं हुई है और थोड़ा सा काम भी है घर जाने से पहले, वो भी जो है ना सारा ख़त्म करना है। तो यहाँ पर बाहर से मैं जो भी आज वो मंगाए थे सब्जियाँ ना ख़त्म हो गई थी बिल्कुल, क्योंकि आज शाम के लिए तो चाहिए ही, कुछ भी सब्ज़ी नहीं थी घर में। और थोड़ा सा जो है हस्बैंड ने अपने लिए सैलड वगैरह मंगाया था, क्योंकि अब जो है ना खीरे वगैरह भी काफ़ी खाए जाने लगे हैं। तो थोड़ी सी ही चीज़ें मंगाई थी, नारियल वगैरह मंगाया था, मतलब इतना मंगाया था कि जो आज में ख़त्म हो जाए। और जैसे टमाटर मंगाए थे तो टमाटर तो फ्रिज में रहते हैं, क्योंकि हमें ज़्यादा दिन रुक कर नहीं आना था, सिर्फ या दो या तीन दिन के लिए ही हम जा रहे थे। तो बस सारी चीज़ें सब्जियों को मैंने बास्केट में निकाला और फिर मैं इनको जो है ना धुल कर भी रख दूँगी। और उसके बाद जो है तैयारी होगी नाश्ते की, क्योंकि आ, मैंने बताया ना जैसे कि पैकिंग वगैरह नहीं है तो मुझे पैकिंग भी करनी है और कुछ सामान जो है जो है बेड से निकालना भी है, तो उसमें काफ़ी सारा टाइम जाने वाला है। तो सबसे पहले बस सब्जियां वगैरह मैंने निकाल कर रखी, उन्हें वो अभी नहीं किया था। और उसके बाद मैं जो है काउंटर टॉप और गैस स्टोव को क्लीन कर रही हूँ। इसको क्लीन करने के बाद आज नाश्ते का पहले से ही डिसाइड हो गया था कि आज जो है ना पराठे बनेंगे, क्योंकि शाम की जो है ना थोड़ी सी सब्जी रखी हुई थी, तो फिर सोचा कि चलो सब्जी के साथ जो है ना पराठे अच्छे लगते हैं। और यहाँ पर हिमांशु अपने स्मूदी बना रहे थे और मैं जो बादाम वगैरह भिगा कर रखे थे ना रात में, उनको यहाँ पर छील रही हूँ। सब खा लेंगे, नहीं तो फिर ये ना पूरे दिन ऐसे ही भीगे हुए रहते हैं, कोई नहीं खाता है। अगर इस टाइम पर छील कर दे देती हूँ तो सब खा लेते हैं। और यहाँ पर देखिए बस पराठे बनने भी स्टार्ट हो गए हैं और मैं बना रही हूँ ट्रायंगल वाले पराठे। और ट्रायंगल पराठे किस किस को पसंद है कमेंट करना, मुझे तो बहुत अच्छे लगते हैं, मतलब इतने पसंद है कि मैं इनको जो है ना अचार और चाय के साथ भी ऐसे ही खा सकती हूँ। सब्जी वगैरह या स्टव पराठा खाने की भी मुझे ज़रूरत नहीं होती है, इतने पसंद आते हैं। तो ये इसलिए बस क्योंकि सब्जी है ना तो ट्रायंगल पराठा पूरी फैमिली को ही मेरी पसंद है। डुग्गू को तो मतलब स्क्वायर शेप वाला भी काफ़ी पसंद है। तो यहाँ पर और देसी घी के जो पराठे होते हैं ना उनका तो टेस्ट ही अलग होता है। तो यहाँ पर फटाफट नाश्ता बनाएंगे अपना, और नाश्ता बनाने के बाद जो भी काम होते हैं वो भी करने हैं।
और पराठा वगैरह बन गए थे, हमने नाश्ता वगैरह किया, घर के सारे काम किए और फिर मैं दोपहर का जो है लंच बनाने आ गई थी। तो लंच में आज बनी थी कढ़ी, चावल और रोटी। तो कढ़ी जो है ना, आप समझ लिए मेरे घर में सबसे ज़्यादा बनने वाली आ, मतलब सब्जी होती है, सब्जी ही कहूँगी। तो कढ़ी जो है ना मेरे घर में मतलब एवरी वीक बनती ही बनती है, क्योंकि मुझे बहुत पसंद है, डुग्गू को भी बहुत पसंद है। और स्पेशली तब जब जो छाछ होता है ना वो गांव से आया हुआ हो। तो मैंने बताया जैसे कि मेरी कज़िन आई थी तो वो छाछ लेकर आई थी, तो उस कढ़ी का टेस्ट जो है ना बिल्कुल डिफरेंट होता है। जो यहाँ पर हम पैकेट वगैरह मंगाते हैं ना छाछ के, उसकी कढ़ी भी मुझे थोड़ी ठीक लगती है, और बट जो गांव वाला छाछ होता है उसकी तो बात ही अलग होती है। और दही से कढ़ी बनाना मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। मैं कभी रेयर चांस होता है जब मैं दही से कढ़ी बनाती हूँ, नहीं तो मुझे पसंद नहीं आती है वो। और फिर मैंने यहाँ पर आटा भी लगा लिया था, थोड़ा सा जो है ना मेरा बथुआ रखा था उबला हुआ और उसकी प्यूरी बनी हुई। तो कल तो घर जाना ही है, तो इसलिए फ्रिज से मतलब जो भी चीज़ें ना वो सब मैं खाली करती जा रही हूँ, कोई भी ऐसी चीज़ ना रह जाए जो मतलब आगे यूज़ ना हो, मतलब नहीं होगी, क्योंकि दो तीन दिन के लिए जाएंगे तो ऑब्वियसली जो है ना ख़राब हो ही जाएगी। तो बथुआ की रोटी बनी थी आज। और लंच वगैरह हो जाने के बाद मैं सीधा आ गई थी अपनी पैकिंग करने। और आप सब जानते हैं कि जब हम पैकिंग करते हैं ना तो उसमें कितना दिमाग ख़राब होता है। मेरा तो स्पेशली मुझे पैकिंग करना एक परसेंट पसंद नहीं है, बट करनी पड़ती है। तो ये देखिए अटैची में जो भी कपड़े लेकर जाने थे मुझे, इसमें मेरे और हिमांशु के कपड़े हैं। डुग्गू का एक अलग से बैग है, डुग्गू का बैग मैं हमेशा अलग ही रखती हूँ, और अपना और हस्बैंड का एक बैग। तो अटैची ये हमारी थी, डुग्गू का बैग अलग से लग चुका था, वो भी फुल हो गया था। अभी मैं यहाँ पर अपनी जो है ना जो मेकअप किट होती है, जो टॉयलेटरीज़ होती है, वो सारी यहाँ पर पैक कर रही थी। तो डुग्गू की किट अलग होती है और मेरी और हस्बैंड की अलग होती है। तो वही सब मैं यहाँ पर चेक कर रही थी क्या क्या मुझे लेकर जाना है, क्या नहीं लेकर जाना है। तो सारी किट निकाल ली थी। और देखिए डुग्गू भी यहाँ गया था, उसको ना कोई चीज़ लेनी थी मुझसे तो वो वही पूछने आया था। और जब उसे दिखा ना कि यहाँ पर ये सब खुला हुआ है तो बच्चे तो इंटरेस्ट लेते ही हैं इन सब चीज़ों में। और बस यहाँ पर मैंने सारी चीज़ें पैक की। और जब भी मतलब मैं बाहर जाती हूँ ना तो कोशिश यही करती हूँ, मतलब घूमने जाऊँ या घर जाऊँ, गाँव जाऊँ तब भी, तो जितनी भी चीज़ें जैसे शैम्पू हुआ, तेल हुआ, जो कुछ भी, उनके मैं छोटे-छोटे जो है वो क्या कह सकते हैं बोतल, बिल्कुल छोटी छोटी बोतल्स है मेरी सारी शैम्पू वगैरह की, फेस वॉश की, सबकी मैं छोटे छोटे पाउ पैकेट, जो पाउच भी नहीं बोतल है मेरे पास, सैंपल जो होते हैं उस टाइप के, वो ले जाना पसंद करती हूँ, क्योंकि वो जो है ना कैरी करने में आसान रहते हैं। और आप अगर बड़ी बड़ी बोटल्स रख लेंगे ना तो फिर सामान मतलब आधा बैग तो आपका उसी सामान से भर जाएगा, क्योंकि शैम्पू लोशन वगैरह की बोतल जो है ना काफ़ी बड़ी बड़ी होती हैं। तो मैं हमेशा छोटे वाले ही बोतल ले जाना पसंद करती हूँ। उसके बाद आ, मेरा एक काम और था आज कि मुझे सारे प्लांट्स को पानी देना था, आ, बट उससे पहले जो है ना दिवित को बहुत टाइम से लगी हुई थी कि उसको जो है ना सैंडविच खाना है, वो भी चीज़ वाला। तो फिर मैंने ना यहाँ पर गार्लिक ब्रेड बनाई उसके लिए, और जब उसके लिए बना रही थी तो फिर सबके लिए ही बना ली थी, क्योंकि ब्रेड भी ना थोड़ी सी ही बची हुई थी, सैंडविच की बनाए थे तो उसी की बची हुई थी, तो फिर इनको भी ख़त्म करना ही था आज। तो बस मैंने सबके लिए यहाँ पर चीज़ सैंडविच बनाए और ये सॉरी गार्लिक ब्रेड बनाई। और ये ना मुझे बहुत पसंद आती है, मतलब अगर मेरा कुछ भी आ, मतलब बाहर का खाने का मन है ना तो मैं ये बना लेती हूँ, और इससे ना मुझे मतलब संतुष्टि हो जाती है, मुझे बहुत पसंद आती है ये गार्लिक ब्रेड जो घर पे ही बन जाती है ईज़िली, और टेस्ट बिल्कुल बाहर वाली जैसा का आता है। तो बस यहाँ पर सारी ब्रेड वगैरह मैंने बनाई। उसके बाद हम सबने किया नाश्ता शाम वाला, चाय वगैरह बनाई थी मैंने। फिर पहले बनाना शेक पिया था, बट फिर डुगू के खाने तो फिर मैंने, क्योंकि ये खाली नहीं खाए जाते तो फिर मैंने थोड़ी थोड़ी छोटा छोटा कप चाय भी बना ली थी। उसके बाद देखिए मतलब शाम हो ही गई थी और फिर मैं आ गई थी बाहर अपने प्लांट्स में पानी देने के लिए, आ, क्योंकि आ, मैं मतलब अच्छे से पानी देकर जाऊंगी। शाम में पानी दो ना तो प्लांट्स में काफ़ी टाइम तक चलता है, तो इसीलिए मैं अभी शाम को दे रही थी। और सब में जो है ना मैंने काफ़ी मतलब अच्छे से फुल भर भर के पानी दिया था, क्योंकि दो से तीन दिन हम यहाँ नहीं रहेंगे तो फिर प्लांट्स के सूखने का डर था। तो बस गाइस यही था मेरा आज का व्लॉग। आई होप आप सबको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, हो सके तो फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर सकते हैं। तो चलिए मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।